अब हम बात कर रहे है question number 30 की तो यहां पे वो क्या बोल रहा है sum of nth term sorry nth term आपकी किसी ap की यानि nth term जो है उसका answer दिया है 2n plus 1 और आपसे मांगा जा रहा है sum of n terms तो sum of n terms आपको पता है this is n by 2 into the first term और plus the last term ठीक है तो इसके accordingly अब answer क्या होना चाहिए अगर मुझे a का value पता चल जाए तो यहां पे मैं धीरे धीरे इस ap को देखता हूँ कि यहां पे exactly होने क्या जा रहा है अगर मैं let करूँ n की जगा 1 हाना अगर मैं n की जगा 1 let करूँ तो यह हो जाएगी बिल्कुल first term और इसका answer आएगा 2 into 1 plus 1 यानी 3 got it तो 3 answer आएगा यहां पे पहला term डालते हैं तो a की value कहीं न कहीं अगर आप देखो ढंक से तो वो 3 है तो यहां n by 2 है first term का answer मेरे पास आया है यापे 3 nth term जो की last term थी उसका answer आया है मेरे पास 2 n plus 1 अब मैं इसमें difference इसने नहीं निकाल रहा हूँ क्योंकि सारे जो उस options मुझे यहां दिख रहे हैं वो n की form में तो अब यह पूरा question n की form में convert हो चुका है तो this is n in 2 अगर मैं इसको plus करूँ तो this is 2n plus 4 और divided by 2 ठीक है और यहां पे अगर मैं 2 को common लूँ तो यह जाएगा 2n n plus 2 divided by 2 2 से 2 cancel तो हमें जो option number भी दिख रहा है वो ही हमार answer है and with this way your question is done thank you